बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं पूरन पूरी बना रही हूँ। देखिए, पाव किलो चने की दाल है ये। दाल को मैं अच्छा तीन से चार घंटे भिगा दी थी। देखिए तो भीग गई नहीं अच्छा। तो भिगाए तो ना तो उसको थोड़ा टाइम में गल जाती। देखिए, अगर अपन वैसे धो के चढ़ा दिए ना तो ज़्यादा टाइम लगता उसको। तो मैं देखिए दाल भिगे सुत्ता पानी डाली उसके अंदर, एक आधी गिलास डाली, ज़्यादा नहीं डाली। तीन सीटियाँ हो गए बाद उसको दस मिनट धीमे चूल्हे पे छोड़ दी थी। देखिए दस मिनट के बाद उसको निकाली तो मैं अच्छा गल गई। देखिए इसको भिगी हुई थी ना, इन्हें ऑलरेडी भी है। देखिए पूरा अच्छा गल गई, इन्हें चमचे से पूरा इसको अच्छा मिला रही हूँ मैं, मिला के उसको पानी पूरा सिका दे रही हूँ। देखिए दे ये देखिए तो उसको घट्ट करिए। अब थोड़ी देर में फ़ैन के नीचे रखती हूँ उसको, रखे तो ज़रा ठंडा हो जाता है। देखिए अपन गरम गरम मिक्सर में डालें ना तो मिक्सर ख़राब होने का भी डर होता और गरम गरम में पीसे भी ना तो सही नहीं पीसे जाता। देखिए देखिए तो अच्छा सुखा ली उसको मैं फ़ैन के नीचे अच्छा उसको एक दस से पंद्रह मिनट रख दी थी। देखिए तो ठंडा हो गया। देखिए पूरा, देखिए पूरा उसको दाल गल गई ना तो पूरा कुकर को अच्छा लगा देखिए उसके अंदर। तो मैं इसको निकाल के अब मैं मिक्सर में थोड़ा थोड़ा डाल के पीस रही हूँ। देखिए इसमें ज़्यादा नहीं पीस रही मैं, एक दो दो चमचे दो दो चमचे डाल के पीस रही हूँ। कहीं को बोले तो अपने को पूरन बारीक होना ना तो बारीक पीसना। देखिए पूरन जितना बारीक पीसेंगे ना तो अपने को पूरन पूरी उतनी ज़बरदस्त और उतनी टेस्ट मज़े की होती। देखिए ये देखिए मैं उसको बारीक पीसी। देखिए थोड़ा थोड़ा दो दो चमचे दो दो चमचे डाल के उसको पूरा मैं पीस ली। देखिए ऐसा बारीक है। देखिए ये देखिए कितना बारीक होगा। जितना बारीक पीसेंगे ना तो पूरन इतनी पूरन पूरी फूटती भी नहीं और अच्छी ज़बरदस्त होती। देखिए तो मैं अब आटा भिगा रही हूँ। देखिए पाव किलो उसमें चने की दाल है, आधी किलो आटा भिगा रही हूँ। देखिए मैं तो पाव किलो चने की दाल को अपन कितने बना सकते, आटा आप थोड़ा भी ले सकते हैं और कम भी ज़्यादा भी ले सकते। देखिए तो अपने हिसाब से ले सकते पूरन पूरी अपने की या मोटी होना या पतली होना। तो ये गेहूँ का आटा है। देखिए मैदे में भी बनाते हैं, इंशाल्लाह मैं और एक बार मैदे में बना के बताती हूँ। मैं गेहूँ के आटे में बना रही हूँ। देखिए देखिए उसको अच्छा भिगाई। देखिए मैं कम से कम उसको दस मिनट उसको अच्छा उसको ऐसा मुट्ठी दी। देखिए आटे को मुट्ठी दिए बाद उसको कपड़ा ढाप के दस से पंद्रह मिनट उसको छोड़ दी थी। उसके बाद मैं पूरन पूरन को अच्छा भून रही हूँ। देखिए अब मैं चूल्हे पे भगोना रखी, भगोना रख के उसके अंदर चार इलायची और बोले तो चार Laung डाल रही हूँ। देखिए देखिए मैं उसमें अच्छा चा, चाय के चमचे से चार चमचे घी डाली। देखिए घी डाल के घी को अच्छा गर्म होने दी, असली घी है। उसके बाद इलायची Laung डाल के उसको लाल करके कड़क होगा। देखिए देखिए लाल करके उसको निकालिए। ये इलायची और Laung की खुशबू आती देखिए तो अपन इलायची Laung अच्छा उसमें तले बाद घी में उसके बाद पूरन डालना। देखिए तो अब वो इलायची Laung का काम नहीं है, मैं फेंक डाली। देखिए वो अब ये पूरन को इतना अच्छा भुनना देखिए आप, कम से कम इसको पंद्रह से बीस मिनट भूनती हूँ। देखिए इसका पूरा दाल का कच्चापन मर जाता ना, जब तक भुनना देखिए, जितना अच्छा पूरन को भुनेंगे ना आप तो पूरन पूरी उतनी टेस्ट और उतनी मज़े की होती देखिए। और मैं धीमे चूल्हे पे भून रही हूँ देखिए उसको, तेज़ चूल्हे पे नहीं भून रही। तो मैं पाव किलो दाल में देखिए पाव किलो शक्कर डाली देखिए, बरोबर को बरोबर डाली है। तो अगर आप लोग ज़्यादा खाना है मीठा तो और ज़्यादा डाल सकते हैं। ये नॉर्मल मिठे की पूरनपूरी है देखिए। तो इसमें आधा चमचा मैं इलायची पाउडर डाल रही हूँ देखिए। तो पीसे हुआ रहता मेरे पास तो मैं आधा चमचा डाली। अगर आपके पास पीसे हुआ नहीं रहता तो जब का जब छः से सात इलायची पीस के डाल सकते ताज़ा। तो ये देखिए मैं कम से कम इसको बीस मिनट से भून रही हूँ देखिए, और एक मैं पाँच मिनट भून के बंद कर देती हूँ देखिए देखिए। अब इसके अंदर मैं थोड़ा केसर डाली देखिए, एक चुटकी बोलते ना, एक चुटकी के हिसाब से डाली। इसका कलर बहुत ज़बरदस्त छोड़ता, पीला कलर आता देखिए देखिए। शक्कर डाले बाद इसको और मैं दस मिनट भुनी देखिए। इससे शक्कर नहीं डालने से पहले उसको पंद्रह मिनट भुनी थी, शक्कर डाले बाद दस मिनट पूरा शीरा छुड़ता ना तो दस मिनट भुनी देखिए। पच्चीस से तीस मिनट इसको अच्छा भून ली देखिए। अब होगा देखिए, सूखा होगा। अब इसको मैं फ़ैन के नीचे एक दस मिनट छोड़ देती हूँ, उसके बाद बना के बताती हूँ। ठंडा होता देखिए, जब वो ठंडा हो गए बाद बना के बताती हूँ। आटा भी अच्छा भीगा देखिए, दस मिनट हो गए देखिए। पूरन मैं फ़ैन के नीचे रखी थी, फिर आटा अच्छा बीस से पच्चीस मिनट आटे को भिगा दी थी देखिए। देखिए मैं बताती हूँ आपको हाथ में लेके आटा कितना अच्छा भीगा। थोड़ा घी लगा लेना देखिए उसको, घी लगा के ज़रा आटे को और मिक्स करना तो अच्छा आटा ना नरम मुलायम होता देखिए पूरन का, पूरन पूरी का आटा। जितना अच्छा आप मिलेंगे ना तो पूरन पूरी उतनी ज़बरदस्त होती। ये देखिए मैं दो हाथों को थोड़ा घी लगा ली, घी लगा ले के ऐसा मैं पेड़ा बनाई देखिए मैं कैसा बना रही हूँ देखिए। अब गोल बना के उसको डोंगा भी करके अपन कटलिस कैसा बनाते ना सेम वैसा भी बना सकते हैं। तो मैं ये पूरन पूरी मेरे को आता बनाने बोल के तो मैं उसको ज़्यादा मोटा नहीं करी देखिए। आप पूरन पूरी बड़े भी बना सकते हैं, तवा जितना रहता ना उतना भी बना सकते हैं। तो मैं छोटे बना रही हूँ देखिए। इंशाल्लाह मैं तिल के और फली के भी पूरियाँ बना के बताती हूँ मैं इंशाल्लाह। ये देखिए मैं जैसा बना रही हूँ ना सेम आप लोगों भी वैसे बनाना देखिए। देखिए मैं आटा अच्छा उसमें पेड़ा लेके निकाली देखिए, ऊपर से मैं पेड़ा बनाते ना तो पूरा ऊपर जितना भी आटा इजाफा था ना उतना निकाल के ये देखिए कैसा बना रही हूँ देखिए मैं ऐसा। पूरन के साथ पेड़ा भी अच्छा फैलता देखिए उसको। तो ये देखिए मैं बेलन से बेल रही हूँ। अगर अपन मैदे के बनाए ना तो मैदे के बनाए तो आप हाथ से भी अच्छा फैला के उसको तवे के ऊपर भी फैला सकते देखिए। ये पूरन पूरी जितनी बड़ी हो सके ना उतनी बड़ी भी बेल सकते। तो मैं छोटे छोटे बना के बता रही हूँ देखिए। इंशाल्लाह मैं और एक बार मैदे के बनाए तो बड़े बना के बताती हूँ देखिए।
ज़र्रा भी कहाँ से भी नहीं हो रहा है, देखिए देखिए कैसा फैल रही, ये हिसाब से बना रही हूँ, देखिए। तवा अच्छा गर्म होने दी, देखिए गर्म होने देखिए मैं ब्रश ब्रश से उसके अंदर असली घी अच्छा मैं पूरा तवा तमाम लगाई, देखिए अपन ब्रश उसको घी में डुबा लेना, डुबा ले के उस ब्रश से भी लगा सकते हैं, चमचे से भी लगा सकते। अच्छा मैं रोटी को जैसा होती ना वैसा उसको होने दी, देखिए। उसके बाद मैं पलटा के उसको आधा चमचा घी डाल रही हूँ, देखिए। घी डाल के एक ही तरफ़ डाल के मैं उसको अच्छा पूरा कपगीर से फिरा रही हूँ, देखिए देखिए। उन्हें तीन तरफ़ से भी फूल लेते आती, देखिए। आप घी आपके हिसाब से लगा लेना, एक तरफ़ भी लगा सकते आप, दो तरफ़ भी लगा सकते, देखिए देखिए। इतनी मज़े की और इतनी टेस्ट, यकीन मानिए आप, इतनी ज़बरदस्त और इतना मज़े की थी, कुछ पूछना नहीं होगा। देखिए देखिए निकाल के मैं दो बना के बता रही हूँ, देखिए ये देखिए कलर देखिए उसका कितना ज़बरदस्त है और ज़र्रा भी कहाँ भी किधर से भी नहीं फूटी, देखिए इधर से भी फूटी ना उधर से भी फूटी, देखिए देखिए। मैं इधर निकाल के प्लेट में निकाल के रख रही हूँ, देखिए।